काम को हम बढ़ाएंगे तो लोगों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल समानुपाती होता है, यानी कि वर्क बढ़ाएं हम तो लोगों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी। दूसरी बात, अगर हम वर्क बढ़ाते हैं तो जाहिर सी बात है टाइम भी बढ़ेगा, तो ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और वर्क अगर हम बढ़ाते हैं तो दिनों की संख्या भी क्या होगी, बढ़ेगी। तो ये तीन जो पद हो गए ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गए। लेकिन अगर हम इसमें इसमें देखते हैं देखते हैं कि लोगों की संख्या अगर हम बढ़ाते हैं तो जाहिर सी बात है कम टाइम में हो जाएगा। ये व्युत्क्रमानुपात होता है। क्या है कि व्युत्क्रमानुपात होता है, ये समानुपात होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल समानुपाती है, समानुपाती। ये क्या है, यहाँ पे जो रिलेशन बन रहा है व्युत्क्रमानुपाती। थोड़ा पेशेंस बनाए रखिएगा क्योंकि लंबा चैप्टर है और इस चैप्टर के पूरे क्वेश्चन को लगाने के लिए ये बेसिक चीज़ें जानना ज़रूरी है। तो पहले बेसिक थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन आप आसानी से लगा लेंगे, विश्वास है। अब इन दोनों के बीच में अगर रिलेशन देखा जाए तो अगर दिनों की संख्या हम बढ़ाते हैं, दिनों की संख्या बढ़ाते हैं तो ऑटोमेटिक टाइम तो ज़्यादा लगना है ना, सॉरी टाइम क्या होगा, कम हो जाएगा। दिनों की संख्या बढ़ाएंगे तो टाइम कम हो जाएगा, कम टाइम तक काम करना पड़ेगा। तो ये भी क्या है, व्युत्क्रमानुपात का है। अब यहाँ देखिए क्या हो रहा है कि इस, इस समानुपात में एक समानुपाती भी आ रहा है, एक व्युत्क्रमानुपाती, दो तरह के अनुपात यहाँ पे शामिल हैं। तो यहाँ से हम देख लेते हैं, अगर यहाँ कांस्टेंट एक लगाते हैं, प्रोपोर्शनल हटाते हैं, यहाँ के हमने कर दिया P sorry P D and T, तो ये डब्लू को यहीं रहने दीजिए, वन बाई के कर दीजिए, P D T by W, और वन बाई के क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू है, कांस्टेंट वैल्यू है P D T by W. तो ये एक कांस्टेंट वैल्यू है, तो आप ऐसे कह सकते हैं कि P one D one T one by W one is equal to P two D two T two by W two, ऐसे आगे भी बढ़ा सकते हैं, P three D three T three by W थ्री। तो ये एक कॉमन फार्मूला निकल के आया मिश्र समानुपात यानी कि Compound Proportion में ये फार्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। या आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा टाइम कंज्यूम करेगा आपका, इसलिए हमें ये फार्मूला याद रखना चाहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन कैसे आते हैं। अब यहाँ देखिए कह रहा है 120 मजदूर किसी कार्य को 15 दिन में समाप्त कर सकते हैं, इसी कार्य को 10 दिन में समाप्त करने के लिए कितने मजदूर लगाने होंगे। बात क्या है कि 120 लोग हैं, कितने दिन में कार्य को समाप्त कर दे रहे हैं? 15 दिन में। कार्य कितना? पूरा, पूरा का मतलब होता है एक, और कह रहा है कि 10 दिन में समाप्त करना है, कितने लोग होंगे? पूरा काम समाप्त करना है, कितने लोग होंगे? तो यहाँ से अगर देखा जाए तो ये क्या हो जाएगा, कट जाएगा। पंद्रह दही हम डेढ़ सौ और दो बार में तीस होता है, तो पी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, पी टू की वैल्यू हो जाएगी एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी व्यक्ति की आवश्यकता होगी। अगर 10 दिन के अंदर काम को पूरा करना है तो 180 व्यक्तियों की आवश्यकता होगी। अब हमने किया क्या है, जस्ट वही काम किया है, P one D one T one. थोड़ा पेशेंस रखिएगा, अभी स्लो स्लो चलेंगे फिर स्पीड से चल लिया जाएगा। W one is equal to P two D two T two by W two. Question काफ़ी सिंपल है, अभी सिंपल क्वेश्चन देखेंगे। तो यहाँ पे पहले लोग कितने थे, 120, दिन 15 दिन में कर रहे थे। ये टाइम नहीं दिया कि ये लोग कितने घंटे टाइम देते थे डेली, कितने घंटे काम करते थे। तो ये चीज़ दोनों में कॉमन है, जितने घंटे पहले करते थे इतने घंटे अब भी करते हैं, तो ये कॉमन है, सेम सेम है, इसको रखने की कोई ज़रूरत नहीं यहाँ थी, इसलिए हमने नहीं रखा है। और आप चाहें तो वही काम पहले भी था और वही काम बाद में भी पूरा हो रहा था, तो यहाँ एक रखने की भी ज़रूरत नहीं थी, आप सीधे लिख सकते थे P one D one is equal to P two D two. तो ये बात याद रखिएगा, आगे चल के काम देगा, क्योंकि क्वेश्चन नहीं तो फिर लेंदी हो जाएगा। जो चीज़ नहीं है उस टर्म को यहाँ रखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में ये सारी चीज़ें बताया जिससे कि आप कंफर्म रहें और क्वेश्चन लगाने में आपको आसानी हो। तो इस प्रकार से लगा लेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक कैंटीन में एक सप्ताह के लिए 238 Kg चावल की आवश्यकता है, तो उनचास दिन के लिए कितने चावल की आवश्यकता होगी। अब यहाँ देखिए कि काम क्या हो रहा है, 238 Kg चावल की खपत हो रही है, कितना, 238 Kg।
चावल की खपत हो रही है कितने दिन में? सात दिन में। और दूसरी तरफ क्या है कि उनचास दिन चलाना है, कितने दिन? उनचास दिन चलाना है। इसके लिए कितने केजी चावल की आवश्यकता होगी उनचास दिन के लिए? अब यहाँ लोग भी वही हैं और समय भी, समय दिया नहीं है और लोग जितने थे उतने ही लोग हैं। अभी लोग नहीं घटे बढ़े हैं, कितने दिन तक चावल चलेगा? तो सीधी सी बात है, पी वन नहीं रखेंगे, टी वन नहीं रख लेंगे, केवल क्या दिया है, D one by W one is equal to D two by W two आप रख दीजिएगा। यहाँ से क्या हो जाएगा, पहले सात दिन के लिए कितना आवश्यकता होती थी, दो सौ अड़तीस के जी चावल की आवश्यकता होगी। क्यों हमने डब्लू रखा है? क्योंकि इसी चावल को खाने का काम हो रहा है, तो यही तो वर्क है। अभी यहाँ से हम देखते हैं उनचास दिन और ये डब्लू टू, यहाँ से आप लोग काट लेंगे, सात सत्ते क्या हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। और देखा जाए तो W two is equal to seven into two three eight, आठ सत्ते छप्पन और सात त्रिक इक्कीस और छप्पन आपका हो जाएगा सिक्स और सात दूना चौदह, पंद्रह, सोलह, यानी इतने केजी चावल की आवश्यकता पड़ेगी। सोलह सौ छाछठ के जी आवश्यकता पड़ेगी चावल की, अगर वही लोग हैं और उनचास दिन चलाना है तो। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है दस नल जिनमें से एक ही दर से पानी प्रवाहित होता है। एक ही दर से मतलब क्या? एक ही दर से मतलब होता है पर मिनट जितना पानी पहले नल से आएगा उतना दूसरे से भी, तीसरे से भी, मतलब कि हर घंटे या हर मिनट या हर सेकंड जितना पानी पहले से आएगा उतना दूसरे से, उतना तीसरे से भी आएगा, ऐसा कंडीशन दिया हुआ है। और कह रहा है एक टंकी को 24 मिनट में भर सकते हैं ये दसों नल, यदि दो नल खराब हो जाए तो शेष नल इस खाली टंकी को भरने में कितना समय लेंगे। तो नल कितने थे भाई, ये कार्य कौन कर रहा है? लोग नहीं कर रहे हैं, पानी भरने का काम हो रहा है और टंकी फुल करने की बात हो रही है। तो टंकी पहले भी फुल होती थी, दो नल खराब हो गया तब भी फुल हो रही है, तो डब्लू दोनों में सेम है। और पहले कितने नल थे? दस, अभी कितने नल हैं? अभी तो नल हैं आठ नल हैं, क्योंकि भाई दो नल खराब हो गया। पहले कितना टाइम लगता था? चौबीस मिनट, अब कितना टाइम लगता है? यही तो बताना है, यही तो बताना है। तो देख लेते हैं, पी वन डी मतलब दिन नहीं दिया है बल्कि मिनट में कार्य हो रहा है, तो T one, P one T one हो गया और ये पूरा टंकी फुल हो जाता था चौबीस मिनट में, दस लोग मिल करके, सॉरी दस नल मिल करके। और यहाँ पे आठ नल कितने टाइम में फुल कर देंगे? यहाँ से अगर हम देखें तो आठ तरीके चौबीस और तीन दहिया में तीस, कितना हो गया ये क्वेश्चन मार्क बराबर तीस मिनट। तो तीस मिनट में ये आठ नल क्या करेंगे, दो नल खराब होने के बावजूद भी तीस मिनट में ये टंकी को क्या कर देंगे, फुल कर देंगे। तो इस प्रकार से हम लोग लगा लेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है, यदि एक बाल्टी का चार बटे पाँच भाग एक मिनट में भरा जा सकता है तो शेष भाग भरने में कितना मिनट लगेगा। एक बाल्टी है चार बटे पाँच भाग, कार्य क्या हो रहा है, भाग को भरने का, भाग को भरने का, तो चार बटे पाँच भाग एक मिनट में भरा गया है। डब्लू वन कितना है, चार बटे पाँच, सॉरी चार बटे नौ भाग को क्या किया गया है, भरा गया है। कितने टाइम में, एक मिनट में, एक मिनट में। बाकी कह रहा है शेष भाग, अब शेष भाग कितना है, डब्लू टू कितना बचता है, बाकी भरने के लिए दूसरा कार्य कितना बचता है, भाई नौ में चार हिस्सा हो गया है तो पाँच ही हिस्सा तो बचा। पूरे में से आप चार बटे नौ निकाल दीजिए एक में से, या सीधे आप कह सकते हैं नौ में से चार हिस्सा हो गया है तो पाँच हिस्सा बचा हुआ है। ये शेष कार्य है। इसी को पूछ रहा है कितने टाइम में कंप्लीट होगा भर के। सीधी सी बात है, ऊपर क्या होगा, T one by W one is equal to T two by W two. तो यहाँ टी वन आपका कितना लगता है, एक मिनट लगता है, और डब्लू टू कितना है, डब्लू वन चार बटे नौ पूरे के बराबर आपका टी टू, और ये पाँच बटे नौ, ये इसके हर को कैंसिल कर दीजिए, कितना हो गया, ये इधर जाएगा तो पाँच हो जाएगा, पाँच बटे चार हो जाएगा, मतलब कि टी टू बराबर पाँच बटे चार मिनट में क्या होगा, भर जाएगा। ये टंकी कितने टाइम में भर जाएगी, शेष जो है, शेष जो बचा हुआ पाँच बटे चार नौ भाग है, पाँच बटे चार मिनट में भर जाएगा। हमने क्यों नहीं डी वन रखा, क्यों नहीं पी वन रखा, आप समझ रहे हैं कि एक ही व्यक्ति है भर रहा है।
डे दिन में नहीं भर रहा बल्कि टाइम में भर रहा। तो ये दोनों टर्म नहीं दिए, P one D one P two D two, हटा दीजिए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आठ व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे कार्य करके एक छोटी छोटे सभा भवन को तीस दिन में बनाते हैं। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा होगा, क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, पेशेंस रखिए। आगे कह रहा है कि आठ व्यक्ति अट्ठारह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे कार्य करके एक छोटी सभा भवन को तीस दिन में बनाते हैं। इस सभा भवन की तुलना में सोलह गुना बड़े सभा भवन को प्रतिदिन छः घंटे कार्य करते हुए सत्ताईस दिन में बनाने के लिए कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी? पहले भी छः घंटे काम होता था, अब भी छः घंटे काम करना है। पहले अट्ठारह व्यक्ति काम करते थे और तीस दिन में हो जाता था, अब काम सोलह गुना बड़ा है लेकिन सत्ताईस दिन में पूरा करना है। कितने व्यक्ति लगेंगे? बात समझ में आ रही होगी। हम देख लेते हैं क्या है कि पहले व्यक्ति थे अट्ठारह, टाइम लेते थे छः घंटे डेली करते थे, छः घंटे डेली करते थे, तो तीस दिन में पूरा हो गया, तीस दिन में पूरा हो गया। कितना? एक डब्लू मतलब एक पूरा। अब दूसरे तरफ देखा जाए तो हमें कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी अगर हम छः घंटे ही काम करते हैं और सत्ताईस दिन में उस कार्य को पूरा करना है, लेकिन काम क्या है, पहले का सोलह गुना है। आसानी से लग जाएगा। अब आप लोग लगा लेंगे P one D one, P one का मतलब हो गया कि अट्ठारह, डी वन का मतलब हो गया तीस, छः घंटा डेली काम करते हैं, ये पूरा काम करते हैं। लेकिन यहाँ काम क्या है उसका पी टू आपको निकालना, कितने लोग लगेंगे। डी टू है सत्ताईस दिन में काम करना है, छः घंटे डेली करना है, लेकिन काम क्या है, डब्लू का सोलह गुना, एक का सोलह गुना। अब आप लगा सकते हैं छः से छः क्या कर देंगे, काट देंगे, और नौ त्रिके सत्ताईस, नौ दूना अट्ठारह। अब यहाँ से अगर हम लोग देखें तो ये हो जाएगा तीन दहिया में तीस, ये बीस हो जाएगा, यानी कि दो गुणे दस गुणे सोलह बराबर आपका पी टू। ये आ गया आपका सोलह दूना बत्तीस, यानी तीन सौ बीस लोगों की आवश्यकता होगी, तीन सौ बीस लोगों की आवश्यकता होगी, तब जाकर के सत्ताईस दिन में इस काम का सोलह गुना बड़ा भवन बन पाएगा। सोलह गुना बड़ा है इसलिए तीन सौ बीस लोगों की आवश्यकता होगी, क्योंकि ये सत्ताईस पहले तीस दिन लगता था एक ही काम करने को, अभी सोलह गुना है और सत्ताईस दिन में ही पूरा करना है, तो लोगों की संख्या बढ़ेगी कि नहीं? तो बढ़ जाएगी। आशा है आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगले क्वेश्चन में है तीन आदमी अथवा छह लड़के एक काम को चालीस दिन में पूरा करते हैं, तो छह आदमी और आठ लड़के इसी काम को कितने दिन में पूरा करेंगे? तीन आदमी अथवा छह लड़के। अब यहाँ पे दिया है तीन आदमी मैन बराबर छः बॉय, ये चीज़ पॉइंट आप या, समझ याद रखेंगे। कितने दिन में ये करते हैं? तीस दिन, सॉरी चालीस दिन में पूरा करते हैं। कितने दिन में? चालीस दिन में पूरा करते हैं। ये लोग हैं, आप इसको पी वन मानिएगा, छः इसको, दोनों बराबर हैं, ठीक है। और दूसरे तरफ क्या कह रहा है कि छः आदमी मैन और आठ बॉय काम पे लगा दिए गए, और ये कितने दिन में, डी टू पूछ रहा कि कितने दिन में काम करेंगे, उसी कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। अब यहाँ W one W two same है और टाइम भी सेम है, क्योंकि टाइम नहीं दिया है कि कितने टाइम तक करते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिएगा, आप कह सकते हैं कि तीन मैन छः बॉय के बराबर होते हैं, तो तीन दूना छः मैन, सिक्स मैन कितने हो जाएंगे भाई, दो से यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए तो बारह बॉय के बराबर हो जाएंगे। तो ये छः आदमी बारह लड़कों के बराबर हो गए और आठ लड़के पहले थे, तो ये बीस लड़के आप कह सकते हैं, बीस लड़के। और यहाँ पे कितने लड़के थे पहले? पहले थे छः लड़के। छः लड़के, आप सोचिए छः लड़के चालीस दिन में कर सकते हैं, छः लड़के चालीस दिन में कर सकते हैं, तो ये बीस लड़के कितने दिन में करेंगे? यही तो निकालना है, कितने दिन में करेंगे। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे लड़कों लड़के ले रहे हैं तो यहाँ पर भी लड़के ही लेंगे, कन्वर्ट कर लीजिएगा। अगर मैन यहाँ लेते हैं तो यहाँ पर भी मैन को लेना होगा, क्योंकि कार्य क्षमता दोनों की सेम होनी चाहिए। ऐसा नहीं एक आदमी लगा दिया और एक बैल को लगा दिया, दोनों की कार्य क्षमता तो अलग होगी। <laughs> ऐसा नहीं करना है, जब भी लगाइए तो एक ही तरह का व्यक्ति लगाइए। तो यहाँ पे देखिए P one D one is equal to P two D two, तो पी वन कितना है six into forty is equal to twenty into D two. अभी यहाँ से दो बार में कटेगा, ये बारह दिन, कितने दिन में? बारह दिन में कार्य कंप्लीट हो जाएगा। जब यहाँ पर छः, छः आदमी और आठ लड़के साथ में मिलके काम करेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कुछ व्यक्ति एक काम को नब्बे दिन में पूरा करते हैं। कुछ व्यक्ति हैं, कितने व्यक्ति हैं नहीं पता है। यदि पंद्रह व्यक्ति कम हो जाएं तो दस दिन और अधिक समय लगता है। आरंभ में कितने व्यक्ति थे, आरंभ में कितने व्यक्ति थे, हम मान लेते हैं आरंभ में पी व्यक्ति थे। कितने व्यक्ति थे, पी व्यक्ति थे और नब्बे दिन में कार्य पूरा करते थे, कार्य पूरा करते थे। पूरा का मतलब एक, समझिएगा बात को। अब उसमें से पंद्रह व्यक्ति निकाल लिए गए, पी माइनस पंद्रह, पंद्रह व्यक्ति अब निकल गए, कुछ व्यक्ति तो होंगे, तो ये पी टू है दूसर, दूसरी बार। अब एक सौ दिन लगेगा पूरा, दस दिन और अधिक समय लेते हैं, तो डी टू क्या है, सौ हो गया, तब भी पूरा काम होता है। तो यहाँ से इसको हम भगा देंगे अगर, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा nine P is equal to ten P minus one fifty. तो इधर से अगर हम यहाँ करें तो भाई ये इधर जाएगा तो दस पी माइनस नौ, ये पी हो गया और ये डेढ़ सौ हो गया। कितना हो गया, डेढ़ सौ हो गया। आरंभ में कितने व्यक्ति थे, आरंभ में यही है ना, तो आरंभ में डेढ़ सौ व्यक्ति थे। अभी अब पूछता कि इस टाइम कितने व्यक्ति हैं, तो भाई डेढ़ सौ में से पंद्रह व्यक्ति क्या करिएगा, निकाल दीजिएगा, तो एक सौ पैंतीस व्यक्ति हो जाएंगे। लेकिन प्रारंभ में, आरंभ में पूछ रहा तो डेढ़ सौ व्यक्ति थे। अगला क्वेश्चन है, सत्रह दशमलव पाँच मीटर ऊंचे एक दंड ध्वज की परछाई चालीस दशमलव दो पाँच मीटर लंबी है। इसी समय पर कितने ऊंचे भवन की परछाई अट्ठाईस दशमलव सात पाँच मीटर लंबी होगी। जैसे एक दंड है, झंडे का आप समझ सकते हैं, यहाँ से सूर्य चमक रहा है, ठीक है। ये कितना मीटर ऊंचा है, साढ़े सत्रह मीटर ऊंचा है। इसकी परछाई बन रही है कितनी, चालीस दशमलव दो पाँच मीटर परछाई बन रही है। वहीं दूसरी तरफ एक और दंड है, उसी समय उसकी परछाई बन रही है अट्ठाईस दशमलव सात पाँच मीटर। पूछ रहा है ये कितना ऊंचा रहा होगा कि इतना परछाई बन रहा है, यही बात पूछ रहा है। तो आप ये पॉइंट हमेशा याद रखिएगा कि इनका और इनका जो अनुपात होता है, इनका और इनका अनुपात होता है। कब होता है, जब एक ही समय पे परछाई बने। ऐसा नहीं एक सुबह में बना और एक शाम में बना तो ये अनुपात सेम होगा। जैसे सत्रह दशमलव पाँच बटे चालीस दशमलव दो पाँच समानुपात में मतलब कि बराबर ये बटे ये अट्ठाईस दशमलव सात पाँच। ऐसा कब होगा? जब एक ही टाइम पे परछाई बनेगी, एक सुबह एक दोपहर और एक शाम में अगर बनता है तो नहीं ऐसा होगा। दोपहर और शाम के परछाई में जो अनुपात होगा वो सुबह वाले में नहीं होगा। जब सेम टाइम पे बोल दिया है तो ये आप याद रखेंगे, ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आते हैं तो इस बात को ध्यान रखेंगे। चलिए एच की वैल्यू निकालनी है तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सत्रह दशमलव पाँच गुणे अट्ठाईस दशमलव सात पाँच बटे चालीस दो पाँच। अगर हम यहाँ से दशमलव को हटा देते हैं तो एक सौ पचहत्तर गुणे अट्ठाईस पचहत्तर बटे आपका चालीस दो सौ पचास हो जाएगा। अब क्या कर देते हैं, हम पच्चीस से काट देते हैं, ये सात बार में कट जाएगा, ये एक बार में, छः बार में, एक बार में, जीरो बार में कट जाएगा, क्योंकि पच्चीस से यहाँ अगर हम काटते हैं तो पच्चीस इक्यानवे पच्चीस हो जाएगा, पंद्रह बचेगा तो एक सौ बावन हो जाएगा। छः बार में अगर हम काटते हैं तो डेढ़ सौ हो जाएगा, उसके बाद एक बार में काटेंगे पच्चीस हो जाएगा। ये हमारा निकल गया। सात से काट दीजिए, सात दूना चौदह और सात त्रिके इक्कीस। चलिए ये यहाँ कर लेते हैं। अब इसे तेईस से काटेंगे तो तेईस से एक बार में कटेगा, तेईस से कितनी बार में कटेगा, एक बार में कटेगा, दो फिर आपका पाँच हो जाएगा, तो एक सौ पच्चीस आ जाएगा आपका एच की वैल्यू, एक सौ पच्चीस ये एच की वैल्यू आ गई। लेकिन ये नीचे जीरो भी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दशमलव लग जाएगा। एक सौ पच्चीस बटे दस तो बारह दशमलव पाँच मीटर। ये कितना ऊंचा रहा होगा, बारह दशमलव पाँच मीटर। तो यहाँ से हम लोग निकाल लेंगे। आगे अगले क्वेश्चन को देखते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा हार्ड भी है, लेकिन आप आसानी से लगा लेंगे, विश्वास रखिए। यदि पाँच इंजन नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करने पर छः मीट्रिक टन कोयले की खपत करें, पाँच इंजन हैं और नौ घंटे पर डे काम करते हैं तो छः मीट्रिक टन कोयले की खपत होती है। भाई कोयले से चलने वाली इंजन है ट्रेन, तो आठ इंजन दस घंटे प्रतिदिन काम करके कितने कोयले की खपत करेंगे? आठ इंजन कितने कोयले की खपत करेंगे? जबकि पहले प्रकार के इंजन तीन इंजन उतनी खपत करते हैं जितनी कि दूसरे प्रकार की चार इंजन काम करती है। अब यहाँ दो प्रकार की इंजन है, पहले दूसरी इंजन काम करती थी, अभी दूसरी इंजन काम करती है। तो मैंने बोला है कि एक आदमी और एक बैल को काम पे लगाएंगे तो काम में तो अंतर होगा।
काम में अंतर होगा। एक बैल बराबर आप चार आदमी रख लीजिएगा, जिससे पता चल जाएगा कि एक बैल के बराबर कितना आदमी काम करता है। तो यहाँ पे हमको कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि पहले जो इंजन तीन इंजन थी उतनी खपत करती थी, अब उतना खपत चार इंजन करती है। इंजन की क्षमता थोड़ी कम है, तभी तो चार इंजन खपत कर रही है। तो यहाँ से अब देखिए तीन इंजन पहले टाइप की बराबर चार इंजन दूसरे टाइप की। अब दूसरी बार यहाँ पहले क्या लगा था कि पांच इंजन थे, आठ घंटे नौ घंटे पर डे काम करते थे और वर्क कितना होता था, छः मीट्रिक टन, छः मीट्रिक टन कोयला की खपत होता था। अब यहाँ क्या है, आठ इंजन है और दस घंटे पर डे काम होता, खपत होता है, दस घंटे पर डे खपत होता है। तो यही बताना था कि डब्लू टू कितना होगा, डब्लू टू कितना होगा। तो अब यहाँ देखिए कि पहले प्रकार के, पहले प्रकार के तीन इंजन बराबर दूसरे प्रकार के चार इंजन, तो दूसरे प्रकार के कितने इंजन हैं, आठ इंजन हैं, तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे भी दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो छः इंजन बराबर दूसरे प्रकार के आठ इंजन। तो दूसरे प्रकार के आठ इंजन पहले प्रकार के छः इंजन के बराबर हो जाएंगे। अब तो दोनों में सेम इंजन है, अब सही है, नहीं तो इनकी कार्य क्षमता पहले अलग थी, इस दूसरे वाले की अलग थी। अब यहाँ से रख दीजिए, पी वन का मान हो गया पाँच और आपका डी वन का मान हो गया एक दिन पर डे, तो एक रखने की ज़रूरत नहीं है, और टाइम हो गया नौ और काम कितना होता है W one six is equal to ये हो गया six P one, P one की वैल्यू अब यहाँ सिक्स हो जाएगी और टाइम कितना है दस है, डब्लू टू आप निकाल लीजिए, निकालेंगे तीन तरीके ये नौ हो जाएगा, तीन दूना क्या हो जाएगा छः हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा। अगर पाँच से इसे काटे तो दो बार में जाएगा और ये तीन दूना छः हो जाएगा, दो दो गुणे दो हो जाएगा। तो यहाँ से W two is equal to हो जाएगा two into two into two, मतलब कि आठ मीट्रिक टन। अब जो आठ इंजन लगेंगे दूसरे प्रकार के या पहले प्रकार के छः इंजन, कितना कोयला खपत करेंगे? आठ मीट्रिक टन कोयला खपत करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि सात औरतें सात झाड़ुओं से सात मंजिल को सात घंटे में साफ करें तो तीन औरत तीन झाड़ू से तीन मंजिल को साफ करने में कितने घंटे लेंगे? काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सात औरतें हैं, सात झाड़ू, सात मंजिल और सात घंटे। आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि एक औरत एक झाड़ू लेकर के एक मंजिल को एक घंटे में साफ करेगी, तो तीन औरत हैं, तीन झाड़ू लेकर के तीन मंजिल को साफ करने में तीन घंटा लगेगा। ऐसा नहीं, इस तरह से सोचेंगे क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ऐसा नहीं करना है, बल्कि यहाँ देखिए फार्मूला लगाएंगे P one D one T one by W one is equal to P two D two T two by W two. तो पी वन कितनी औरतें हैं? पहले सात औरतें हैं, दिन नहीं दिया है, बल्कि यहाँ आप क्या हो जाएगा, टाइम दिया है सात घंटे, सात घंटे, दिन नहीं दिया है। ये चीज़ क्या करेंगे, अब यहाँ झाड़ू जो होता है, जितना मंजिल होगा झाड़ुओं की संख्या क्या होगी, उसी अनुपात में समानुपाती बढ़ जाएगा। जितने मंजिलों की संख्या बढ़ाएंगे झाड़ुओं की संख्या समानुपात में बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे अब दिन के बजाय यहाँ पे झाड़ू, ये झाड़ुओं की संख्या रख देंगे, ठीक है। समानुपात और अनुपात आपने शुरू में स्टार्टिंग में ध्यान दिया होगा, तो जो समानुपाती होता है ऊपर होता है और जो व्युत्क्रमानुपाती होता है वो क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती वाले ऊपर होते हैं और समानुपाती वाले नीचे होते हैं। तो यहाँ पर देखिए सात झाड़ू है और सात घंटे पर डे काम करने पर सात मंजिला इमारत साफ हो जाती है। अब यहाँ तीन औरतें हैं, तीन झाड़ू है और कितना टाइम लेंगी यही पूछ रहा है, कितने घंटे में कर देंगी। टी टू पूछ रहा है और तीन मंजिला है, तो यहाँ से यहाँ से आप भगा दीजिएगा, सात सात कितना हो गया, उनचास हो गया और is equal to three T, तो उनचास बटे थ्री टी टू आप कह सकते हैं सोलह तिया अड़तालीस, एक बच गया, एक बटे सोलह, सोलह सही एक बटे तीन घंटे, कितना, सोलह सही एक बटे तीन घंटे। तो इस क्वेश्चन को कभी मत ऐसा करिएगा कि एक घंटे में एक औरत एक झाड़ू लेकर एक मंजिल साफ की तो तीन औरतें हैं, तीन घंटे में, आ, तीन घंटे में तीन झाड़ुओं से तीन मंजिल साफ करेंगे, तीन नहीं आंसर आएगा। इस तरह से आप फार्मूले से लगाएंगे तो आंसर आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जस्ट इसी टाइप का क्वेश्चन है। कह रहा है यदि एक आदमी किसी काम को एक दिन में पूरा कर सकता है तो पांच आदमी मिलकर इससे पाँच गुने कार्य को कितने समय में करेंगे? कितने? एक आदमी है, एक आदमी है, लिख लिया हमने। एक दिन में कितना काम करता है? पूरा। तो दूसरी तरफ क्या कह रहा है कि पांच आदमी मिल करके उसको कितने टाइम में पूरा करेंगे, लेकिन काम क्या है? पहले काम का पाँच गुना है, तो कितना हो जाएगा? एक दिन, टी टू। कितने दिन हो जाएंगे? एक दिन। वैसे भी देखिए एक आदमी ए, एक दिन में एक का, उस काम को पूरा करता है तो पाँच गुना है तो पाँच दिन में पूरा करेगा भाई। एक दिन में उतना करता है तो उसका पाँच गुना है तो वही आदमी है तो पाँच दिन लगा देगा, सिंपल वैसे लग जाएगा, लेकिन फार्मूले में रखेंगे तो इस तरह से लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि कुछ व्यक्ति सौ मीटर लंबी और पचास मीटर चौड़ी तथा दस मीटर गहरी खाई को दस दिन में खोद सकते हैं तो यही व्यक्ति, यही जो व्यक्ति हैं तीस दिन में पच्चीस मीटर चौड़ी तथा पंद्रह मीटर गहरी और कितनी लंबी खाई खोदेंगे? तो बात क्या हो रही है, काम क्या है? खाई खोदने का। खाई खोदने का मतलब खाई क्या होता है? एक आयतन होता है, आयतन होता है, लंबाई चौड़ाई और गहराई होती है। तो ये वी वन है और डब्ल्यू टी बी क्या है? वी टू है। अब यहाँ दिया हुआ है क्या कि कुछ व्यक्ति हैं दस दिन में खोद सकते हैं। डी वन कितना दिया है? दस दिन में, दस दिन में खोद सकते हैं। यही व्यक्ति तीस दिन में खोदना है, इनको तीस दिन में खोदना है। लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दिया हुआ, गहराई दिया हुआ है। तो फार्मूला लगाएंगे P one D one T one by W one is equal to P two D two T two by W two. ये सेम सेम व्यक्ति हैं, रखने की आवश्यकता नहीं है। जितने घंटे पहले काम करते तो उतने ही काम करते हैं। तो डी वन क्या हो गया? दस हो गया। डब्लू क्या हो गया? आयतन पहले का, तो पहले का आयतन कितना होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे गहराई, गहराई कितना है? दस मीटर बराबर डी टू कितना हो गया है? डी टू तीस दिन में कितना गहरा खोदेंगे? तो लंबाई नहीं दिया है कि लंबी खाई खोदेंगे, लंबाई नहीं दिया है, यह निकालना है। चौड़ाई दी गई है पच्चीस मीटर और गहराई दी गई है कि पंद्रह मीटर गहरा खोदना है। तो पंद्रह दूना कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। यहाँ से इसको हम क्या करेंगे? भगा देंगे।
और ये आपका 25 से काटेंगे, 25 दूना क्या हो जाएगा, 50 हो जाएगा, 100 दूना 200 हो जाएगा। इधर करेंगे तो एल इज इक्वल टू हो जाएगा 100 गुणे दो गुणे दो, मतलब कि 400 मीटर लंबा खाई खोदेंगे जो 25 मीटर चौड़ा और 15 मीटर गहरा होगा। 25 मीटर चौड़ा और 15 मीटर गहरा और 400 मीटर लंबा खाई खोद देंगे। भाई 30 दिन में खोद रहे हैं, कितने दिन में? 30 दिन में खोद रहे हैं। तो 30 दिन में थोड़ा सा बढ़ नहीं जाएगा क्या? बढ़ जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग लगा लेंगे। बस याद क्या रखना है कि ये जो कार्य हो रहा है आयतन खोदने का हो रहा है, न कि कुछ और है। तो आयतन खोदने का तो डब्लू वन को हम पहला आयतन रख देंगे, लंबाई चौड़ाई गहराई, डब्लू टू को लंबाई चौड़ाई गहराई दूसरा आयतन रख देंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि 40 व्यक्ति 9 घंटे प्रतिदिन कार्य करके किसी कार्य का एक बटे चार भाग 10 दिन में समाप्त कर सकें तो कितने अतिरिक्त व्यक्ति और लगाए जाएं कि वे सभी 8 घंटे प्रतिदिन कार्य करके शेष कार्य को 20 दिन में समाप्त कर सकें। पहले क्या थे, 400 व्यक्ति थे, 9 घंटे डेली काम करते थे, एक बटे चार काम को 10 दिन में समाप्त कर लिया। लेकिन कह रहा है कि कुछ और भी अतिरिक्त व्यक्ति लगा देना है और 8 घंटा ही कम थोड़ा टाइम काम करना है, लेकिन आदमी बढ़ा देना, कम टाइम में काम करे तो बाकी जो काम बचता है वो 20 दिन में समाप्त हो जाए। तो देखिए पहले क्या दिया है, यहाँ पे 400 व्यक्ति हैं, 9 घंटे डेली काम करते हैं तो 10 दिन में काम कर लेते हैं। 9 घंटे डेली काम करते हैं, कितना काम करते हैं, वन बाई फोर। अब वन बाई फोर यानी 4 में एक हिस्सा कर लिया तो बचा कितना भाई, तीन बटे चार। आप निकाल लेना, एक में से एक बटे चार निकालेंगे तो यही बचेगा, शेष काम ये बचता है। इस शेष काम को क्या करना है कि जो व्यक्ति थे उसमें कुछ और व्यक्ति और लगा देना है, लेकिन क्या करना है कि हमको 20 दिन में ही पूरा चाहिए और थोड़ा कम टाइम काम करें लोग, चलेगा 8 घंटे। तो यही पूछ रहा कितने अतिरिक्त व्यक्ति लगाने पड़ेंगे, ये ये तो यहाँ से इसको हम भगा देंगे और यहाँ से आपका 10 दूना क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा, और आपका आठ पचे क्या हो जाएगा, 40, ये 50 हो गया, और 2 से काटेंगे तो क्या हो जाएगा, 25 हो गया, और 25 तिहाई कितना हो गया, 75। यहाँ देख लीजिए, 25 गुणे नौ गुणे तीन बराबर चार सौ प्लस पी, तो पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पचहत्तर गुणे नौ आपका हो जाएगा छः सौ पचहत्तर, छः सौ पचहत्तर बराबर चार सौ प्लस पी। तो ये अगर यहाँ से चार सौ निकाल देंगे तो पी बराबर मिलेगा आपको दो सौ पचहत्तर व्यक्ति। अभी दो सौ पचहत्तर व्यक्ति और बढ़ाना होगा तभी जो बचा हुआ काम है बीस दिन में पूरा हो पाएगा, क्योंकि काम कम टाइम तक हो रहा है। पहले नौ घंटे होता था, अब आठ घंटे हो रहा है। तो ऐसे लगाएंगे लग जाएगा। आशा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन। अगर अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन समझ में आए कि नहीं आए।